हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बिना प्याज लहसुन की भिंडी की चटपटी सूखी सब्जी, जो बहुत ही यम्मी लगती है खाने में और काफ़ी स्वादिष्ट होती है, टेस्टी भी होती है और बनाना भी काफ़ी आसान है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। ये रेसिपी आप चावल के साथ, कोई भी पराठे के साथ और रोटी के साथ खा सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, मैंने भिंडी ले लिया है 250 ग्राम और इसे अच्छे से धो लिया है और टॉवल से पोंछ लिया है, इसका पानी को हटा दिया है। अगर पानी रहेगा तो ये ज़्यादा चिपचिपी हो जाएगी, तो इसीलिए आप अच्छे से इसको पोंछ लीजिए। अब इस भिंडी को दो तीन जगह से कट लगा करके इस तरह से हम काट लेंगे, कुछ इस तरह से। इसे पता चल जाता है कि बीच में कीड़ा है कि नहीं है, तो इस तरह से कट कीजिए भिंडी को। और देखिए, मैंने सारे भिंडी जो है ना इसी तरह से काट करके अब रख लिया है, कुछ इस तरह से। इसकी साइज इतनी ही बड़ी रखिएगा। फिर मैंने कढ़ाई गरम किया है और इसमें मैंने सरसों का तेल यूज किया है, दो से तीन बड़े चम्मच, क्योंकि भिंडी है इसीलिए हमें थोड़ी सी तेल चाहिए ज़्यादा, ताकि ज़्यादा चिपचिपी ना बने, लसलसी ना बने। अब देखिए, इसमें मैंने फ़ोरन डाला है तड़के के लिए, दो से तीन ड्राई रेड चिली, फिर ग्रीन हरी मिर्ची, फिर डाला है एक चुटकी जीरा, साबुत जीरा, और फिर मंगरेल, उसे हम आ, काला जीरा भी बोलते हैं, उसे डाल करके तड़के अच्छे से मैंने लगा लिया है। और इसे तड़कने देंगे, थोड़ा सा चटकने देंगे एक से दो मिनट तक। जब वो चटक जाए तो भिंडी डालेंगे उसमें। और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पर इसे हम दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे भिंडी को, और इसे ढकेंगे नहीं, ऐसे खुला रख करके ही हम चलाते हुए इसे भूनेंगे। और देखिए, ये अच्छे से अब भून रहा है। तो अब गैस का फ्लेम है ना लो कर देंगे। और यहाँ पे मसाले डालेंगे, हल्दी आधा चम्मच, फिर यहीं पे हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर दो चम्मच, फिर धनिया पाउडर डालेंगे दो चम्मच। फिर इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि मसाले जले ना।
और ये थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें डालेंगे कश्मीरी चिली पाउडर आधा चम्मच और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और इसे फिर हम भूनेंगे इसे दो मिनट तक, दो से तीन मिनट तक भूनते हुए इसे मसालों को पका लेंगे। और देखिए यहाँ पर मसाले हमारे अच्छे से भून गए हैं। तब इसमें हम अब डालेंगे पानी। पानी मैंने बस डाला है दो बड़े चम्मच। आप इस तरह से भी इसे खा सकते हैं रेसिपी को बना करके। लेकिन मैं यहाँ पर दो चम्मच हल्का सा पानी डाल रही हूँ ताकि वो मसाले हैं ना अंदर अच्छे से चले जाएं। ऐसे चला करके इसे ढक देंगे और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे हम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे ढक करके। ये देखिए कितनी टेस्टी यमी सब्जी बन करके हमारी तैयार है, एकदम सूखी और चटपटी। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।